So hello dear students, आज के इस क्लास में आप लोग को सिखाने वाला हूं ms paint, जिसका पूरा नाम है microsoft paint। यह माइक्रोसॉफ्ट कंपनीज के द्वारा बनाया गया सॉफ्टवेयर है, इसीलिए ऑलरेडी यानी इसका नाम भी आप लोग देख रहे हैं ms paint है, यानी इसको शॉर्ट में लोग ms paint बोलते हैं। इसका फुल नेम क्या है? Microsoft paint। यह एक साधारण यानी सिंपल ग्राफिक एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। आप लोग एक ऐसे भी बोल सकते हो, ये साधारण एक क्या है, ड्राइंग सॉफ्टवेयर है, जिससे हम लोग यानी सिंपल सिंपल जो भी यानी ड्राइंग होता है ना, इससे हम बना सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं, यह माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनीज है इस सॉफ्टवेयर को बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करती है अपने OS के साथ, मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ। अभी ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे लाइक अभी सपोज कर लो मेरे में ये विंडोज 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है, कोई विंडोज 7 यूज करते हैं, कोई विंडोज 11 यूज कर रहे होते हैं, अलग अलग इंटरेस्ट बेस्ड लोग अपना यूज करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जो होती है ना, फ्री में इस सॉफ्टवेयर को प्रोवाइड करती है। तो भाई फ्री में प्रोवाइड करती है तो मीन्स कि जब भी अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करोगे अपने पीसी में, जो भी लैपटॉप में, तो होगा क्या, ये सॉफ्टवेयर आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाता है। बिल्कुल ये फ्री सॉफ्टवेयर है। जैसे कि अभी सपोज that कर लो, मेरे यानी यहाँ पे दिख रहे होगे आपको डेस्कटॉप पे, यहाँ पे फोटोशॉप दिख रहा है, एडोब प्रीमियर प्रो दिख रहा है, ये सभी जो सॉफ्टवेयर है ना पेड वर्जन होते हैं, मतलब इन्हें पेमेंट करोगे आप, जो भी नहीं इसका सब्सक्रिप्शन लोगे then he इसको आप यूज कर पाओगे। लेकिन जो ms paint है नहीं है वो बिल्कुल फ्री सॉफ्टवेयर है। तो सबसे पहले चलिए हम जानते हैं कि अगर ये ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब विंडोज के साथ आता है तो इसको ओपन करने का तरीका क्या है, ठीक है। Then मैं आपको बता दूं, सबसे पहले अगर आप वीडियोस में यहां तक वीडियोस को देख लिए हैं तो वीडियोस को कंप्लीट देख के जाइए, क्योंकि इस वीडियोस को अगर आप एक बार पूरा देख लेते हो ना तो आपको दोबारा पूरे यूट्यूब पर किसी और की वीडियोस देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, कंप्यूटर मास्टरमाइंड चैनल पे जो भी वीडियोस आएगा उस सॉफ्टवेयर का मैं कंप्लीट ओवरव्यू दूंगा और मेरा जो पढ़ाने का वे होगा आप खुद देखना, लास्ट तक देखना वीडियोस को, अभी बिल्कुल लाइक मत करना। आपको लगे कि हाँ सच में मैंने आपको कुछ वैल्यू दिया है, कुछ क्वालिटी दिया है, जिसके दम पे आप बहुत सारे ग्राफिक एडिटिंग कर सकते हो सिंपल सिंपल, तो then जाकर के वीडियोस को लाइक करना। अगर लगता है कि और भी आप हमारे ऐसे कंटेंट को कंज्यूम करना चाहते हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। सो चलिए फाइनली इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ms paint को ओपन कैसे करते हैं। तो ओपन करने का जो यानी वे होता है, हमें सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो ये दिख रहा है स्टार्ट बटन, ठीक है। स्टार्ट बटन पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे ना तो अभी देखिए मेरा ऑल प्रोग्राम का लिस्ट आ चुका है, ठीक है। तो हम नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पे हमें फाइंड करना है विंडोज एसेसरीज, ठीक है। तो आप ध्यान से देखते हुए आना है, देखो यहाँ पे दिख गया वो ऑप्शन, इस फोल्डर्स को हमको ओपन करना है। जैसे यहाँ पे देखिए ये दिख रहा है ना, ऐसे इस फोल्डर पे जैसे ही क्लिक करेंगे इसके अंदर अभी आप फाइंड कीजिए, यानी दिख गया यहाँ पे paint नाम का सॉफ्टवेयर, ठीक है। ये दिख गया ना paint नाम का सॉफ्टवेयर। मैंने बोला ना इसका पूरा नाम microsoft paint होता है, लेकिन इसको वन वर्ड में लोग paint paint भी बोलते रहते हैं, ठीक है। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है ऑलरेडी मैंने बताया, तो इसीलिए इसका पूरा नाम microsoft paint रखा उसने, ठीक है। अभी इसको हम चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के बाद अभी एक चीज़ मैं बता दूं, इसमें मैं आपको बहुत सारा ओवरव्यू बताने वाला हूं कि क्या क्या होता है इसमें, अलग अलग जो भी पार्ट है, तो ठीक है। तो आप ध्यान से इसमें यानी बने रहना, आप समझना एक एक चीज़ों को, ठीक है, क्योंकि मैंने पहले ही बोल दिया है ऑलरेडी, इस वीडियोज़ को देखने के बाद पूरे यूट्यूब पर कोई अदर वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो सबसे पहले हम लोग यानी जानते हैं, ये जो एरिया होता है ना ऊपर यहाँ पे दिख रहा है, ये हमारा यानी कंट्रोल एरिया होता है। जैसे ये देख लो, ये मिनिमाइज वाला, मैक्सिमाइज वाला, क्लोज बटन है, इसको हम लोग बोलते हैं यानी कि कंट्रोल बटन, यानी कंट्रोल एरिया है। यहाँ से हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, यानी ms paint को नहीं बंद कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं यहाँ से, यहाँ से आप मैक्सिमाइज कर सकते हैं। तो यह तो आपको समझ में आ गया। अभी जो दूसरा चीज़ें है मैं बताता हूँ, ओवरव्यू में दे रहा हूँ आपको, जिससे आपको दिक्कत ना हो कोई भी चीज़ समझने में। अभी ये जो दिख रहा होगा ना, ये होता है क्या, टाइटल बार। टाइटल बार में कोई भी यानी जो भी हम प्रोग्राम यूज करते हैं उसका यानी नाम शो कराया जाता है। देखो जैसे वहां पे लिखा हुआ है paint, उससे पहले अनटाइटल दिख रहा है। इसका मैं आपको रीजन बता दूं, मैं बोला ना एक एक चीजें मैं आपके साथ एक्सप्लेन करने वाला हूं, लास्ट तक बने रहो, ठीक है। अनटाइटल इसलिए दिख रहा है क्योंकि अभी हमने कुछ में इसमें काम नहीं किया है। जैसे इसमें हम कोई वर्क करके सेव कर देंगे तो वहां पे उसका यानी जिस नाम से भी हम सेव करेंगे ना वो टाइटल वहां पे शो होता है, ठीक है। सो मैं आपको एक चीज बता दूं, यहाँ जो दिख रहा होगा ये टैब है, मतलब एक तरह से बोलूँ तो हमारा जो मेनू बार बोलते हो आप लोग ना, वो है मेनू बार है, ठीक है। मेनू बार क्या होता है, जैसे होम मेनू दिख रहा है, व्यू दिख रहा है, फाइल दिख रहा है, ये सभी हमारे क्या है, टैब्स हैं। मतलब ये जितने भी दिख रहे हैं यहाँ ना, ये हमारे टैब्स हैं, अलग अलग टैब दिख रहे हैं। आज अलग अलग टैब पे हम लोग क्लिक करेंगे तो अलग अलग उसके ऑप्शंस भी आते हैं, ठीक है। अभी ये आपको समझ में आ चुका होगा कि ये हमारे टैब है। अभी चलिए एक चीज मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे एक दिख रहा होगा आपको ऑप्शन, यहाँ पे ये क्विक एक्सेस टूल बार हमारा होता है। क्या है, चलिए मैं पहले एरो लेता हूँ सिग्नल, उसके थ्रू आपको समझाता हूँ। यहाँ देखिए ये क्विक एक्सेस टूल बार है, इसमें बहुत से टूल्स होते हैं। चलिए मैं आपको एक बार क्लिक करके उस पर दिखाता हूँ। जैसे देखिए यहाँ पे कुछ ओपन ओपन सेव प्रिंट, ये जो दिख रहे हैं ऑप्शन, ये सभी अलग अलग टूल्स हैं। यहाँ से भी इन सभी टूल्स को हम एक्सेस कर सकते हैं। अभी मैं लाइव इनका प्रैक्टिकल करके आपको दिखाऊंगा सभी ऑप्शन का, ठीक है। तो ये हमारा क्विक एक्सेस टूल बार है। और साथ में नीचे जो दिखाई जाता है ना, यहाँ पे देखो नीचे ध्यान से आप लोग, ये हमारा स्टेटस बार होता है, जहाँ पे आपको दिखाया जाता है कि आप कितने साइज पे वर्क कर रहे हो। जैसे यहाँ पे देखो 1857 × 743 पिक्सल इस एरिया पे मैं काम करने जा रहा हूँ साथ में, ठीक है। इसी यानी कि टैब में ही यहाँ पे हमारा जूम भी दिखता है, ये भी देखिए, ठीक है, ये भी दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है, ये दिख रहा है। अब एक चीज मैं बता दूं, यही जूम बार ही नहीं मतलब हमारा नहीं होता है, जूम ही जो एरिया दिख रहा है यही नहीं है, नीचे स्क्रॉल बार भी शो होता है, ठीक है। अब वो कैसे शो होगा, अभी के लिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वो जैसे ही अभी व्यू मेनू पे मतलब अगर मैं क्लिक करूंगा, व्यू मेनू पे मैं क्लिक किया, अभी यहाँ पे देखो व्यू मेनू पे क्लिक करने के बाद से ना स्टेटस बार जो देखिए दिख रहा है नीचे। अब जैसे ही मेरा ड्राइंग एरिया बड़ा हो जाएगा ना तो इसके नीचे स्क्रॉल बार भी शो होगा, ठीक है। जैसे देखो मैंने ड्राइंग एरिया को बड़ा कर दिया, बड़ा करने के बाद देखो अभी नीचे भी स्क्रॉल बार आ चुका है। ये जो दिख रहा है अभी ना, एक चीज फिर से मैं इंडिकेट करके आपको दिखाता हूँ, ये जो दिख रहा है अभी हमारा ये क्या है, स्क्रॉल बार है। यहाँ भी इस साइड में जो दिख रहा है ये हमारा क्या होता है, स्क्रॉल बार बोला जाता है। इससे हम लोग पेज को अप डाउन कर सकते हैं और नीचे वाला जो स्क्रॉल बार है उससे हम लोग पेज को लेफ्ट राइट करके देख सकते हैं। सो चलिए अभी ये भी आपने जान लिया, स्टेटस बार भी आपने जान लिया। और अभी जिस एरिया में हम लोग काम करते हैं, लाइक अभी ये जो व्हाइट कलर की एरिया जो दिख रही है, ये हमारा वर्किंग एरिया होता है, एक तरह से बोले तो हमारा ड्राइंग एरिया है। तो I hope ये भी आप लोग को समझ में आ गया होगा कि हमारा ड्राइंग एरिया होता है, ठीक है। टाइटल बार आपने जान ही लिया, आपने ऑलरेडी सब कुछ जान लिया, नहीं इसके जो भी हमने मेन यानी चीज़ें था आपको बता दिया है कि क्या क्या होता है। अभी आप एक चीज़ें आप समझ में आ चुका होगा, ये हमारा यानी कि ये रिबन सभी दिख रहा होगा। चलिए सबसे पहले इनको मैं क्लियर करता हूँ। यहाँ होम मेनू पे यानी मैं चलता हूँ और होम मेनू पे आने के बाद से अभी देखिए होम मेनू पे जैसे ही मैंने आया, ये हमारा यानी रिबन दिख रहा है अलग अलग। अभी देखो ये हमारा सबको बोल सकते हैं ना नहीं कि रिबन। अभी आप बोलोगे ये रिबन क्या है, मतलब आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा। तो ये देखो यहाँ पे मैंने क्लिक किया इन एरो पॉइंटर पे, ये देखो ये सभी दिख रहा है ना हमारा रिबन, इसको बोल सकते हो ये ठीक है। अभी हम ये नहीं जान गए, ये सभी हमने इंट्रोडक्शन दिया आपको कि ये अलग अलग जो भी यानी है ना, मतलब सॉफ्टवेयर का यानी एरिया, इसके बारे में मैंने समझाया कि ये है क्या। तो आपने I hope जान गए होंगे मेनूज क्या होता है, स्क्रॉल बार क्या होता है, ये तो आपको समझ में आ चुका होगा, ठीक है। अभी हम लोग सीखते हैं इस सॉफ्टवेयर का कंप्लीट ट्यूटोरियल्स की कैसे इसमें हमको काम करना है, ठीक है। तो अभी चलिए फाइनली हम लोग स्टार्ट करते हैं इसका ट्यूटोरियल्स। तो सबसे पहले मैं इधर उधर ऑप्शंस को बताऊंगा, तो आप लोग बिल्कुल घबराना मत, मैं सभी ऑप्शन को कवर करूंगा, क्योंकि मेरा जो पढ़ाने का टीचिंग वे है ना बिल्कुल डिफरेंट है। अभी आप समझना मैं क्यों इस चीज़ को पहले बताया, आपको बाद में समझ में आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ हम लोग देखते हैं, ये जो दिख रहा है हमारा यानी होता है शेप्स। शेप्स का मतलब होता है आकृतियां, ठीक है। अभी यहाँ देखो कितने डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेप्स दिख रहे हैं, मतलब बहुत अलग अलग टाइप्स का। कोई भी शेप्स अगर आपको सपोज कर लो बनाना है इसमें से, तो आप उस पर सिंपली एक बार क्लिक करोगे वो एक्टिव हो जाता है, ठीक है। अब किस कलर का हमको बनाना है, ये रहा यहाँ पे कलर 1 और कलर 2। कलर 1 जो होता है हमारा जो भी यानी शेप्स बनाते हैं चाहे टेक्स्ट लिखते हैं उसका कलर होता है, और कलर 2 जो होता है बैकग्राउंड कलर होता है। कलर 2 को अभी मैं आगे वीडियोज में यूज करके दिखाऊंगा, उससे पहले अभी हम कुछ बनाने जा रहे हैं शेप्स, और मैंने बताया नहीं ये जो भी आकृति यानी शेप्स हैं, तो इनमें से मैं किसी एक पे क्लिक किया, किसी एक पे क्लिक करने के बाद से अभी यहाँ पे जो भी कलर लेना है कलर 1 पे क्लिक करके उस कलर को सिलेक्ट कर लेंगे। कलर 1 में रेड है, अभी मैं जो भी यानी ये शेप्स बनाने जा रहा हूँ ये सिलेक्ट है, वो कौन से कलर का ड्रा होगा, रेड कलर का ड्रा होगा, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो जैसे अगर मैं इसको लेफ्ट राइट के दिशा की तरफ देखिए मैं आगे बढ़ा रहा हूं तो ऐसे बढ़ा, लेकिन आप सोच रहे हो समान अनुपात में बने, तो आपको कीबोर्ड से शिफ्ट बटन को प्रेस करना है। शिफ्ट बटन को प्रेस कर लोगे तो लंबाई चौड़ाई के जो अनुपात होगा ना इसमें दोनों यानी सेम होगा। देखो आप अभी मैं इसकी साइज बढ़ा रहा हूँ, माउस के लेफ्ट बटन को दबाए हुए ये सारा काम करना है आपको, माउस के लेफ्ट बटन को क्या करना है आपको प्रेस करके रखना है, ठीक है। तो I hope ये अभी जैसे ही माउस का लेफ्ट बटन छोड़ोगे ये एक शेप्स बन जाएगा। जब तक ये सेलेक्ट रहता है चारों तरफ डॉट डॉट दिख रहा है, इसका मतलब होता है कि अभी हमने जो यानी शेप्स बनाया है, शेप्स का मतलब आकृतियां, वो क्या है, सेलेक्ट है। जब तक ये सेलेक्ट रहेगा हम लोग इस पे कोई भी एक्टिविटी कर सकते हैं। लाइक इसका अगर कलर हमको ग्रीन करना है तो क्या करेंगे, ग्रीन पे क्लिक करेंगे। देखिए अभी क्या हो गया, ग्रीन हो चुका है। अभी चलिए मैं आपको बताता हूं यहाँ पे एक न्यू ऑप्शन, अभी आपने ये जान लिया शेप्स के बारे में, अभी एक एक ऑप्शन बताऊंगा, घबराओ बिल्कुल मत, मैंने बोला ना यार बस दिल थाम के बैठे रहो, एक एक चीजें मैं आपको बताऊंगा। अभी यहाँ देख सकते हो आउटलाइन, आउटलाइन पे जैसे ही आएंगे, अभी ये किस पे सिलेक्ट है, यहाँ पे ध्यान से देखो सॉलिड पे है, ठीक है। तो सॉलिड पे है तो देखो इसकी लाइनिंग कैसे आ रही है। जैसे ही मैं इस पे यानी अभी करता हूँ, देखिए यहाँ पे ऑयल, तो थोड़ा देखो इसका इफेक्ट चेंज हो गया लाइन का। नेचुरल कर सकते हो, वाटर कलर कर सकते हो, आप पे डिपेंड करता है क्या रखना चाहते हो, ठीक है। तो आप जो भी मर्जी ये कर लेना यहाँ से। चलिए मैं सॉलिड कलर ही रहने देता हूँ अभी, ये तो आपको समझ में आ गया इससे क्या इफेक्ट पड़ता है। जो भी हम शेप्स ड्रा कर रहे हैं उसके तरफ का जो भी मतलब बाहर की लाइन है, आउटलाइन मतलब वो लाइन के मतलब हम चेंज कर सकते हैं स्टाइल को। जैसे ऑयल कलर कर दिए, देखो ऑयल के जैसा दिख रहा है, ठीक है। अभी एक चीज, अभी थोड़ी इसकी साइज कम है, यहां से हम लाइन की साइज बढ़ा सकते हैं। जैसे यहाँ आएंगे अलग अलग साइज दिखेगा, जो भी साइज का करोगे ये दिख जाएगा। अब अगर मैं आउटलाइन को चेंज करूँ इफेक्ट को, तो देखो इजीली दिख रहा होगा आपको इफेक्ट क्या क्या चेंज हो रहा है, समझ में आ गया ना।
अगर यहाँ पे मैं नो आउटलाइन कर दूं कल को तो क्या होगा, भले ही कलर 1 में ग्रीन है लेकिन कोई भी आउटलाइन नहीं आएगा। तो I hope no outline क्या होता है आपको समझ में आ गया। कल को अगर आप कुछ काम कर रहे हो ms paint में, कहीं गलती से भी आपकी लाइन ना शो हो तो आप आउटलाइन ऑप्शन को जरूर चेकआउट करें, ठीक है। चलिए इसको मैं सॉलिड अगेन कर देता हूं, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, इसमें जो होता है हमारा फिल ऑप्शन, मैंने बोला था ना, ये जो होगा कलर 2 कैसे काम करता है मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करता हूं। कलर 2 क्या होता है, अगर सपोज that करो कि फिल वाले में कैसा फिल आपको करना है, सॉलिड कलर फिल करना है या यानी इसमें से कौन सा फिल करना है, मार्कर, ऑयल, किस टाइप का। चलिए सेम इसी आउटलाइन वाला ही इफेक्ट इसमें भी ऑप्शन है। चलिए मान मैं वाटर कलर को रहने देता हूँ। अब अगर कलर 2 में सपोज करो मैं कोई कलर लेता हूं येलो, तो देखो ऑटोमेटिकली भाई ऑटोमेटिकली फिल हो गया, क्योंकि ये सिलेक्ट है। एक्टिविटी क्यों हो रही है, ये सिलेक्ट है then हो रहा है। अगर ये सिलेक्ट नहीं रहता तो ये देखो अभी कलर 1 जो क्या होता है आउटलाइन का कलर होता है, मतलब बाहर की लाइन का कलर होता है, चाहे हम टेक्स्ट जो लिखते हैं उसका कलर होता है। लेकिन कलर 2 अभी यहाँ व्हाइट क्यों दिख रहा था, क्योंकि कलर 2 में by default white colour fill है, ठीक है। तो कलर 2 को मैं सेलेक्ट करता हूं, अगर येलो करूंगा तो देखो येलो कलर फिल हो चुका है। लेकिन फिल कैसे हुआ है, वाटर कलर फिल हो रहा है। अगर आपको सॉलिड फिल करना है तो क्या करेंगे, फिल में आएंगे और इसके इफेक्ट को चेंज कर देंगे, सॉलिड कर देंगे। अब मैं कोई कलर लूंगा तो वो सॉलिड फिल होगा। तो I hope fill effect को कैसे चेंज करना है आपको समझ में आ चुका होगा। या फिल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फिल इफेक्ट को चेंज कर देंगे। सो अभी अगर मैं बाहर क्लिक कर दूं, ये जो ये मतलब शेप्स मैंने बनाया था अनसेलेक्ट हो चुका है। अगर मैं अभी कलर 2 को कुछ भी करूंगा तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ भी फिल हो रहा है नहीं हो रहा है। लेकिन अब ध्यान रखना, अगर पहले से ही हम दोनों कलर को डिसाइड कर देते हैं तो क्या होगा, यहां चलिए हम देखते हैं लाइव। इसी शेप्स को दोबारा अगर मैं ड्रा करूंगा, पहले से देखो कलर भरा हुआ ड्रा हो रहा है भाई, है ना अमेजिंग की बातें। तो अभी देखो पहले से क्यों आ रहा है, क्योंकि पहले इसमें व्हाइट कलर था। चलिए एक बार लाइव में एक्सपेरिमेंट करता हूँ, कलर 2 में अगेन व्हाइट कर देता हूँ, तो देखो व्हाइट हो गया। तो व्हाइट था तो व्हाइट दिख नहीं रहा था, बाय डिफॉल्ट इसके अंदर कलर फिल होके आ रहा था, लेकिन आपको दिख नहीं रहा था। क्यों नहीं दिख रहा था, क्योंकि आपका पेज का कलर भी तो व्हाइट है ना, तो जब सेम दोनों मैचिंग होगा तो कैसे दिखेगा, नहीं दिखेगा आपको कलर्स। अभी चलिए ये आपको समझ में आ चुका होगा कि कलर 2 क्या है। तो कोई भी कलर मैं फिल कर देता हूं इसमें, ठीक है। अभी फिल हो गया, फिल के इफेक्ट को यहां से चेंज करेंगे। I hope ये दोनों ऑप्शंस और ये कलर वाला आपको समझ में आ चुका होगा। और साथ में मैंने साइज भी बता दिया, जो आउटलाइन के साइज को यहां से कम ज्यादा हम लोग कर सकते हैं। लाइव आपने ये देख लिया। चलिए अभी आपको ये भी समझ में आ गया, यहाँ से हम लोग कलर पैलेट को सेलेक्ट कर सकते हैं। और एक चीज मैं आपको सिखा दूं, आप यहाँ पे एडिट कलर्स नाम के ऑप्शन में जाके और भी बहुत सारे कलर्स यहाँ पे आपको दिखते हैं। जैसे इसमें से कोई भी आपको पसंद आ रहा है तो सेलेक्ट कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट आप चाहो तो यहाँ से रेड ग्रीन ब्लू का कोई आप अपने अकॉर्डिंग जो भी यानी होता है ना अनुपात डाल करके इसमें जो भी आपको नंबर्स डालना है वो आप पुट करोगे, इसका कलर चेंज होगा। लाइक अभी देखो मैं यहाँ पे यानी ऐसे पुट कर रहा हूँ, देखो कलर चेंज हो रहा है। ऐसे चाहो तो अगर आपको कलर बनाना आता है, फार्मूला पता है, तो ऐसे करके एड कस्टम कलर पे क्लिक करके ओके करोगे, वो कलर यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो अभी कलर 2 में मैं बाय डिफॉल्ट व्हाइट रखता हूँ, ठीक। I hope आपको कलर 2 का कहाँ यूज होता है समझ में आ चुका होगा। ऑलरेडी वो फिल होके आएगा। एक तरह से बोलो तो उसको बैकग्राउंड कलर भी बोलते हैं। कहाँ पे बैकग्राउंड कलर बोलते हैं अभी मैं आपको वो भी एक्सपेरिमेंट करके दिखाऊंगा। चलो अभी बैकग्राउंड कलर में कैसे काम करता है। अभी तो ये फिल होके आ रहा था, अगर बाय डिफॉल्ट सेट कर दोगे इसमें जो भी कलर, तो कोई शेप्स बनाओगे आप तो ऑलरेडी फिल होके आएगा वो, ठीक आ रहा है ना।
लेकिन एक नई चीज़ें मैं आपको सिखाता हूँ। नई चीज़ें क्या है मैं आपको सिखा रहा हूँ, चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर कलर 2 में रेड है बाई मतलब सोच लो, अगर मतलब इसको मैं सभी को क्लियर कर देता हूँ एक बार, चाहे अभी मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ अभी, चलिए मैं एक सेलेक्ट करने का भी आपको मैं बताया नहीं हूँ, लेकिन बाई मिस्टेक अभी मतलब मैं पेज को क्लियर कर रहा हूँ, ये तरीका मैं अभी आगे आपको बताऊंगा। तो ये रेड आ गया भाई, मैंने जैसे ही पेज को क्लियर किया रेड आ गया। बोला ना भाई ये कलर 2 जो होता है बैकग्राउंड कलर भी होता है। तो I hope ये आपको समझ में आ चुका होगा कि ये है क्या, मतलब ये क्यों ऐसा हुआ था। कलर 2 जो रहेगा वो बैकग्राउंड में भी आएगा। अगर इन चीज़ों को आप डिलीट करोगे सेलेक्ट करके तो जो कलर 2 में रहेगा वो कलर आ जाएगा ऑलरेडी। तो उसको अगर हटाना रहे तो आपको अभी करना क्या है, अभी चलिए एक तो आपको समझ में आ गया ये बाय डिफॉल्ट फिल करना हो तो यहाँ से सेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको मतलब मैनुअली फिल करना हो, अपने अकॉर्डिंग कलर फिल करना हो किसी शेप्स में, जैसे जो भी शेप्स मैं स्क्रीन पे ड्रा किया हूँ, तो उसके लिए आपको टू फिल कलर ये जो टूल्स दिख रहा है ना इसका यूज करना पड़ेगा। कैसे इसका यूज करते हैं चलिए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले इस पर हम क्लिक करेंगे, ये टूल सेलेक्ट हो जाएगा। ये टूल सेलेक्ट होते ही आपको कलर डिसाइड करना होगा, और कलर आपको कलर 2 में नहीं डिसाइड करना होगा, क्योंकि आपको पता है कि कलर 2 जो होता है वो हमारा बैकग्राउंड कलर होता है या फिल कलर भी बोल सकते हो। लेकिन अभी हमें कलर 1 में डिसाइड करेंगे वो फिल होता है। कलर 1 को सिलेक्ट करेंगे, फिर अगेन और जो भी कलर फिल करना उसको सिलेक्ट करेंगे। जिस भी ये जो यानी होता है ना टू फिल कलर नाम का टूल, ये जो फिल विथ कलर नाम का टूल, ये जो होता क्या है कि यानी किसी बंद एरिया में कलर भरने का काम करता है। तो सपोज that कि अभी हमने जो ये शेप्स बनाया है ये एक बंद एरिया है, इसमें जैसे ही क्लिक करेंगे कलर फिल हो गया। अब जिसके अंदर भी फिल करना हो, इसके अंदर भी करना हो, इस पर भी फिल कर सकते हो। तो ऐसे करके फिल कर सकते हो। अगर एक चीज मैं आपको बता दूं, आउटलाइन का कलर अगर आपको बदलना है, जैसे सपोज कर लो मुझे ये वाला लाइन आउटलाइन का चाहिए, तो मैं इसको आउटलाइन के ऊपर भी क्लिक करूंगा, इसका आउटलाइन का कलर बदल जाएगा। लेकिन बाई मिस्टेक मैंने उसके अंदर क्लिक कर दिया, जैसे देखो अभी मैं आउटलाइन पे मेरा यानी फिल विथ कलर टूल है, जैसे ही मैं क्लिक करूंगा देखो बाहर की लाइन चेंज हो गया। तो ऐसे करके कोई जरूरी नहीं है कि एक बंद एरिया में ही रंग भरोगे। अगर कोई प्रॉपर एक कलर का कुछ एरिया है तो उस एरिया पे अगर आप क्लिक करते हो तो उस कलर को रिप्लेस भी कर देता है। जैसे पहले ग्रीन था, जैसे देखो मैंने अगेन यहाँ से आप चाहो तो यानी कि बैक कर सकते हो, अंतिम कार्य को रद्द कर सकते हो कंट्रोल जेड को। जैसे देखो ये किया मैंने, पहले ग्रीन था वैसा जैसा हो गया। फिर यहाँ रीडो है, उसी काम को दोहरा सकते हो, कंट्रोल वाई केयर कर सकते हो इसी चीज को करने के लिए, और इस चीज को करने के लिए कंट्रोल जेड भी कीबोर्ड से प्रेस कर सकते हो। देखो ऑलरेडी ग्रीन हो गया। तो अभी मैंने ये जो कलर लिया था यहाँ पे, चलो मैं ब्लैक ले लेता हूँ अगेन से। तो अगर मैं इसके लाइनिंग पे क्लिक कर रहा था तो क्या हो रहा था, ये भी जो एक कलर समान कलर जो आपस में मैचिंग किए हुए तो इस कलर को भी बदल देता है फिल विथ कलर। तो देखो इस पर मैंने क्लिक किया, चेंज कर दिया। तो अभी देखिए ये आपको समझ में आ चुका होगा टू फिल विथ कलर भी। अब एक चीज मैं बता देता हूँ, इसके बगल में जो ऑप्शन है इसका नाम है पेंसिल। पेंसिल का काम क्या होता है बेसिकली, आपने बचपन में अभी भी यूज करते आ रहे होगे पेंसिल। तो जो भी कलर 1 में कलर सेलेक्ट होगा उस कलर से आप अपने अकॉर्डिंग मैनुअली कुछ भी ड्रा कर सकते हो। अब कोई जरूरी नहीं जो ड्रा कर रहे हो इसके साइज को यहाँ से बढ़ा भी सकते हो। अब आप जो भी ड्रा करना हो ड्रा करो, यहाँ पे जैसे देखो, ठीक है। अभी देखो मैंने ऐसे ड्रा कर रहा हूँ कुछ भी, यानी कि ड्रा हो रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ से ड्रा भी करके कोई भी आप अपने अकॉर्डिंग आर्ट्स यानी कि जो भी ग्राफिक्स होता है बना सकते हो, ठीक है। क्योंकि मैंने बताया ना जो ms paint है क्या है, एक साधारण मतलब ड्राइंग सॉफ्टवेयर है, यानी बोल सकते हो तो ग्राफिक एडिटिंग सॉफ्टवेयर है, जिसे सिंपल सिंपल चीजें ही बना सकते हैं, ज्यादा एडवांस नहीं। तो चलिए अभी ये तो आपको समझ में आ गया।
अभी मैं करता क्या हूँ, कलर 2 को मैं व्हाइट रखता हूँ बाय डिफॉल्ट, वरना अभी प्रॉब्लम्स आएगा। कलर 2 को हमको व्हाइट रखना है क्योंकि आपको चीज़ें मुझे समझाना है, व्हाइट पे अच्छे से विजिबल होगा चीज़ें, ठीक है। तो अभी देखिए ये आपको समझ में आ चुका है। यहाँ तक इन तीन मतलब दो टूल्स का मैंने काम आपको समझा दिया। ये जो टूल्स है ना, ये अभी इसके बारे में मैं अभी थोड़ा रुक के आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको ये नीचे जो ये दिख रहा है इसको बताता हूँ, मैग्नीफियर। एक एक मैं बताऊंगा, बस मुझे तरीका पता है कि मुझे कब किसके बाद क्या आपको बताना है, जिससे आप अच्छे तरीके से समझ पाओगे, ठीक है। ये जो मैग्नीफियर नाम का टूल है, इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आप किसी चीज़ को, कोई भी इसमें जो इमेज है अपना, उसके ऊपर जैसे ही यानी लेफ्ट क्लिक करोगे उतना ही देखो जूम आउट होता जा रहा है। जैसे राइट क्लिक करोगे उतना ही जूम इन हो रहा है। माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करोगे जूम इन जूम आउट कर सकते हो लेफ्ट राइट क्लिक से, ठीक है। देख रहे हो ना, I hope. और यहाँ से भी आप चाहो तो यानी जो है ना जूम आउट जूम इन कर सकते हो, जैसे 100% पे मैंने कर दिया। तो I hope इस टूल का काम आपको समझ में आ चुका होगा। अगेन उसी पे क्लिक करोगे ये हट जाएगा, ये टूल्स जो एक्टिव था, ठीक है। अब हम लोग चलिए बताते हैं इसके नीचे जो एक और टूल है इसको अब बात करते हैं, इरेजर। इसका नाम है इरेजर। आपने बचपन में मतलब जो भी पेंसिल से लिखते हो उसको आप इरेज भी कर सकते हो। सेम इससे भी इस टूल पे क्लिक करेंगे, अभी देखिए कि इरेजर आपको दिखने लगा होगा स्क्रीन पे। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो इरेजर है इसका साइज बहुत ही कम है। इसके साइज को बढ़ाने के लिए आप कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ प्लस बटन यानी ऑप्शन जो है मतलब होता है ना प्लस का सिंबल, उसको प्रेस करोगे, दबाए रखोगे तो इरेजर के साइज को बड़ा भी कर सकते हो। जैसे देखो मैंने कितना बड़ा कर दिया। अब आप जो भी यानी पेंसिल से लिखे थे उसको चाहो तो इरेज कर सकते हो, कोई जरूरी नहीं वही आपने जो स्टेप्स बनाया उसे भी इरेज कर सकते हो। आप चाहो तो इन्हीं इरेजर की मदद से कुछ एक्स्ट्रा अपना ऑर्डिनरी माइंड यूज करके कुछ बना भी सकते हो। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको कैसे यूज करते हो। जैसे देखो अभी मैंने क्या किया, इरेजर को बस मैं क्लिक कर रहा हूँ, उतने जगह की चीज़ें इरेज हो जा रही है। तो आपको सोचना है इस इरेजर का यूज कैसे, कहाँ कहाँ कैसे करोगे आप, ठीक है। तो अभी चलिए मैं कंट्रोल के साथ ए करूंगा, जिसको बोलते हैं ऑल सेलेक्ट। अगर ऑप्शन से करना हो तो एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मैं सिखा देता हूँ। इस वाले सेलेक्ट वाले में आएंगे, सेलेक्ट ऑल। अभी मैं भाई यही ऑप्शन बस बता रहा हूँ, मैंने बोला ना जहां से यूज आएगा मैं वैसे आपको ऑप्शंस पढ़ाता हूँ किसी भी सॉफ्टवेयर का। तो सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे, पूरा पेज में जितने भी एनी आइटम्स होंगे, मतलब हमारा शेप्स होगा चाहे जो भी टेक्स्ट होगा, सभी सेलेक्ट हो जाएंगे। फिर इसी में जाएंगे, यानी कि यहाँ पे डिलीट ऑप्शन दिखेगा। ऑलरेडी मैंने दो ऑप्शन भी पढ़ा दिया आपको सेलेक्ट का। डिलीट पे क्लिक करेंगे, पूरा पेज क्लियर हो जाएगा। इसी काम को आप कीबोर्ड के साथ कंट्रोल ए करोगे, ऑल सेलेक्ट होगा, डिलीट बटन को प्रेस करोगे, डिलीट हो जाएगा पेज पे जो भी शेप्स होंगे, ठीक है। अभी ये मैंने आपको बता चुका हूँ। अभी एक बात आप ध्यान से देखो, ये जो होता है ना हमारा यानी कलर पिकर होता है, इससे हम कहीं से भी कलर को पिक कर सकते हैं। सपोज that करो कि मैंने कोई शेप्स बनाया है, इस शेप्स में मुझे कुछ कलर फिल करना था, तो मैं कलर 1 पे लूंगा और यहाँ एडिट कलर में जा करके मैं अभी देखो एक और इसमें एक्स्ट्रा ऑप्शन मैं आपको सिखाता हूँ। जैसे सपोज करो पिंक कलर है, अब इसमें आप यहाँ से लाइट कर सकते हो, पिंक का लाइट चाहिए कि पिंक का बहुत डार्क चाहिए। तो मान लो सपोज कर लो कि मैं पिंक का इतने पॉइंट पे सेट कर लिया हूँ, चाहे यहाँ पे कोड से मैं कोई कलर बना देता हूँ, ठीक है। मान लो कि कोई कोड से मैं कलर बना दिया हूँ, अब कैसे बन रहा है ये कलर, ओके करूँगा एड कस्टम कलर, ये बन चुका है। तो फिल मान लो सपोज that करो कि इसको मैं इसमें fill with colour and tool लेता हूँ, इसमें फिल कर देता हूँ। अगेन मुझे अगर ये कलर कहीं और नीड पड़ रहा है तो अभी तो मान लो यहाँ से अगर कलर हट जाए, सपोज करो कि यहाँ से अगर कलर ना रहे कोई और कलर रहे, अगर सेम कलर कहीं से फिल करना हो इस वाले में भी, तो भाई दोबारा आप बनाने जाओगे ना, मतलब जैसे अगर आप लोग बनाने जाओगे आप लोग, तो क्या होगा कि आप लोग इसमें से बनाने जाओगे तो कोई भी यानी जो कलर यानी बनाओगे अगर आप इसमें से, तो फिर सेम एक्यूरेट इसके जैसा नहीं बना पाओगे अगर हट चुका है इसमें तो, कहीं बाद में आप काम करो तो। अभी तो ये है इसलिए क्योंकि अभी मैं रिसेंटली मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अभी आप काम कर रहा हूँ इसलिए है। तो आपको क्या करना है, ये जो कलर पिकर है ना, मतलब कलर को चूज करने का काम करता है, इस यानी टूल्स को लेना है और जो भी कलर आपको इसमें फिल करना है, अगर यहाँ नहीं है तो इसको ऊपर एक बार टैप करोगे, देखो अभी कलर वन में ये कलर पिक हो जाएगा, पिक हो गया ना ये कलर। अब आपको जो भी काम करना है इसमें फिल करना हो तो फिल कर दो, इसकी लाइन बदलना हो तो आउटलाइन पे क्लिक कर दो, वो बदल जाएगा। तो समझ सकते हो इसका काम क्या होता है। यहाँ तक अगर आपके यानी कि ms paint में कोई इमेज भी ओपन है तो उस इमेज के ऊपर भी ये टूल को लेके पिक करोगे, कहीं आंखों के ऊपर का कलर उठा सकते हो, कपड़े का कलर कहीं से ले सकते हो, वो भी ले सकते हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए अभी मैं फाइल में चलता हूँ, ओपन में चलता हूँ। ओपन में जाने के बाद से मैं चाहूँ तो अभी this PC में आऊँगा। This PC में आने के बाद अभी देखो ई वाले ड्राइव में आके चलिए मैं आपको इसमें से यानी क्या करता हूँ, कोई बैकग्राउंड लेता हूँ। जैसे ये बैकग्राउंड मैंने लिया, अभी ये बैकग्राउंड लेने के बाद ओपन करूँगा तो देखो इस वाले में ये don't save बोला, मैं don't save कर दूंगा। देखो यहाँ पे अभी सपोज कर लो इसमें से कोई कलर चाहिए थे, इस यानी कलर पिकर टूल को लेंगे, यहाँ से जो भी कलर मुझे पसंद आए उसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे, देखो वो कलर यहाँ पिक हो जाएगा। कलर पिकर को लेंगे, जहाँ से भी पसंद आ रहे वो कलर ले सकते हो। और बाकी यहाँ से ड्राइंग एरिया को आप बड़ा भी कर सकते हो, देखो जैसे मैंने बड़ा कर दिया। तो अगर बाकी कहीं कोई इमेज बना रहे हो इस कलर का बनेगा जिसमें से कोई कलर पिक की हो। तो I hope ये समझ में आ चुका होगा। बाकी मैं कंट्रोल ए करता हूँ, डिलीट करता हूँ, पूरा पेज क्लियर हो जाएगा। अभी मैंने इरेजर भी बता दिया, कलर पिकर भी बता दिया, मैग्नीफायर भी बता दिया। चलिए अभी मैं आपको एक नया ऑप्शन बताता हूँ जिसको ये है हमारा क्या है, टेक्स्ट टूल है। टेक्स्ट टूल की मदद से हम लोग यानी ms paint के यानी जो ड्राइंग एरिया होता है वहाँ पे कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे हम ऐसे क्या करेंगे, टेक्स्ट टूल पे क्लिक करेंगे और यहाँ आएंगे, माउस का लेफ्ट बटन दबाए हुए एक एरिया डिसाइड कर देंगे कि कितने एरिया में मुझे टेक्स्ट को टाइप करना है, ठीक है। जैसे डिसाइड कर दिया मैंने। अभी यहाँ पे आपको जो भी लिखना हो, जैसे मान लो हमने लिख दिया यहाँ पे कंप्यूटर, अभी लिख देता हूँ यहाँ पे मास्टर माइंड, ठीक है, मास्टर माइंड, यहाँ पे कंप्यूटर मास्टर माइंड हमने लिख दिया, ठीक है। अभी क्या करना है, इसको सेलेक्ट करेंगे, ऐसे माउस का लेफ्ट बटन दबाए हुए जैसे ही इसे ड्रैग करेंगे ना, ये सेलेक्ट हो जाता है टेक्स्ट, ठीक है, सेलेक्ट हो चुका है। यहाँ से आप जो भी कलर आप चेंज करोगे ना, जैसे ये कलर बदल जाए, येलो करोगे देखो येलो हो रहा है, तो जो भी करोगे ये कलर बदल सकते हो। यहाँ से अब इसकी साइज को बढ़ा सकते हो, टेक्स्ट की जो साइज होती है। अभी देखो यहाँ पे यानी क्या है, 72 बाय डिफॉल्ट है, इससे ज़्यादा है ही नहीं। तो अगर इससे ज़्यादा करना हो तो क्या करेंगे, 72 के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो भी लिखना है 80 लिखना है 80 कर देंगे और एंटर करेंगे कीबोर्ड से, उतने साइज का हो जाएगा। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे 72 लास्ट है तो इतना ही साइज बढ़ेगा, अपने अकॉर्डिंग भी यहाँ से मैनुअली लिख करके भी साइज को छोटा बड़ा कर सकते हैं। जैसे ये बी दिख रहा है, इसका पूरा नाम यानी बोल्ड है, इस पर क्लिक करोगे तो ये टेक्स्ट की जो मोटाई होगी वो बढ़ जाएगी। आई वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, इसका नाम है इटैलिक। तो ये टेक्स्ट जो होता है क्या है, अपने वास्तविक स्थिति से थोड़ा सा राइट साइड में टेढ़ा हो जाता है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ, देख लीजिए लाइव आप, ठीक है। यू से क्या होता है, अंडरलाइन। जैसे टेक्स्ट पे इस पर क्लिक करूंगा मैं, अभी क्या होगा, ये अंडरलाइन हो जाएगा। तो अभी एक एक चीजें आप समझो, मतलब ये हो क्या रहा है, ये सारा एक्टिविटी तभी होता है जब टेक्स्ट सेलेक्ट रहता है, ठीक है। जब तक टेक्स्ट सेलेक्ट नहीं रहेगा कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी। सपोज करो कि अभी ये टेक्स्ट अनसेलेक्ट हो चुका है। अब जो भी टेक्स्ट लिखोगे ना, यहाँ ऐसे मान लो क्लिक करता हूँ तो कुछ आ चुका है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैंने कुछ भी लिखा, ठीक है, ये सेलेक्ट करेंगे हम लोग, अंडरलाइन करेंगे ना, देखो इसके नीचे एक लाइन आ गई, आ गया ना अंडरलाइन। ऐसे यानी काम करेगा अंडरलाइन, जो भी होगा, जो भी चीजें करोगे एक्टिविटी। तो यहाँ पे तो I hope आपको अंडरलाइन समझ में आ गया। ABC क्या होता है ये लिख करके, ये क्या होगा, अंडरलाइन को मैं हटाता हूँ, ये बीचों बीच से यानी उस टेक्स्ट को, जो टेक्स्ट आप लिख रहे हो उसको कट कर देगा। जैसे देखिए इसने कट कर दिया, इस टेक्स्ट को कट कर दिया इसने। ये कहाँ यूज होता है, जैसे कहीं प्राइस दिखाना हो कि ये पहले इसका प्राइस था 599 रुपये, अभी ये मिल रहा है मात्र 299 में, तो पहले वाले प्राइस को लिख करके कट कर देते हैं लोग। तो ये सारा चीज़ें हैं। तो I hope ये टेक्स्ट टूल में ये कुछ ऑप्शंस मैंने बता दिया। अभी एक दो जो ऑप्शंस हैं, चलिए मैं फिर से अगेन उसको बता देता हूँ कि यानी कुछ और अभी ऐसे ऑप्शंस हैं। चलिए अभी इसको मैंने सेलेक्ट किया, ऑलरेडी ये पहले से कटा हुआ आ रहा है टेक्स्ट, क्यों? क्योंकि इसको सेलेक्ट करेंगे हम, यहाँ इस वाले ऑप्शन से अनटिक कर देंगे, देखिए हट गया वो इफेक्ट। कोई भी इफेक्ट हटाना है उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करके अगेन उसी टूल्स पे क्लिक करेंगे, हट जाता है। यहाँ से हम फॉन्ट के स्टाइल को बदल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है हमारे पीसी में इतने सारे फॉन्ट्स हैं, तो जो भी फॉन्ट्स अगर आपको इसमें से लेना है उस पर यानी क्लिक करेंगे, देखिए इतने सारे फॉन्ट हमारे में दिख रहे हैं पीसी में, तो इसमें से कोई भी, अभी देखिए मैं उसको लूंगा, उस वाले फॉन्ट स्टाइल में ये हो जाएगा। देखो हो चुका है ना अभी। अभी देखो ध्यान से, हमारा ये समझ में आ गया। अभी ये कलर टू बैकग्राउंड में काम करता है, मैंने बताया था, यहाँ भी काम करता है। कलर टू में मान लो येलो में कर देता हूँ, अभी देखो टेक्स्ट का बैकग्राउंड क्या हो गया, अभी येलो नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि अभी ट्रांसपेरेंट पे यहाँ सेलेक्ट है। किस पे सेलेक्ट है? ट्रांसपेरेंट पे। जैसे ओपन क्यों कर देंगे, टेक्स्ट का जो भी यहाँ कलर टू में रहेगा वो वाला बैकग्राउंड यहाँ पे आ जाएगा टेक्स्ट में। दिख रहा है आपको, टेक्स्ट टू में ये बैकग्राउंड आ चुका। क्यों आया? क्योंकि ओपन क्यू पे क्लिक किए हुए हैं, ठीक है। कल को कोई आपसे पूछता है तो आपको बिल्कुल ये राइट आंसर आपको करना है कि यहाँ पे कलर टू में जो भी कलर रहेगा, अगर हम ट्रांसपेरेंट करेंगे तो वो नहीं आएगा, भले ही येलो कोई भी रेड हो, यहाँ पे कलर टू में नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही इसको सेलेक्ट कर दिए और ओपन क्यू करते हैं ना, मतलब कि, तो ये चीजें आ जाएगा। ट्रांसपेरेंट करेंगे हट जाएगा, ओपन क्यू करेंगे आ जाएगा, बिना सेलेक्ट किए भी ये बैकग्राउंड वाला काम करता है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ चुका है यहाँ। बाकी ये जो यानी है बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये बिना सेलेक्ट किए नहीं काम करेगा। जैसे बोल्ड पे मैं क्लिक किया आपको कोई फर्क नहीं दिया। ऐसे इसको क्या करना होगा, सेलेक्ट करके जो भी यानी इटैलिक इंटैलिक करना पड़ेगा, अंडरलाइन करना है तो अंडरलाइन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो I hope ये सारी चीज़ आपको समझना पड़ेगा जो कैसे काम करता है। तो ये तो आपको समझ में आ गया टेक्स्ट टूल का, यहाँ से फॉन्ट के स्टाइल बदलते हैं, ये भी आपको समझ में आ गया। चलिए मैं बाहर कहीं क्लिक करता हूँ। अभी मैंने ये इतना सारा ये जो भी ऑप्शन थे यहाँ पे ये समझा दिया आपको। अभी एक न्यू ऑप्शन मैं कंट्रोल के साथ ए करता हूँ और डिलीट करता हूँ। बार बार मैं पेज को क्लियर कर रहा हूँ। अभी ये येलो क्यों आ गया, मैं जानबूझ के प्रॉब्लम क्रिएट करता हूँ आपके सामने जिससे आप समझ सको। मैं बोला ना कंप्लीट देखोगे तो अदर देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, जो भी प्रॉब्लम आएगा सब कुछ मैं सिचुएशन क्रिएट करता हूँ आपके साथ। ये येलो क्यों आया है, रीजन समझते हैं, क्योंकि कलर टू हमारा बैकग्राउंड कलर होता है, यहाँ पे कलर टू में क्या है, येलो कलर है। इसीलिए जैसे ही मैंने कंट्रोल के साथ ए किया, आल सेलेक्ट किया और डिलीट बटन प्रेस किया, तो जो भी हमारे पेज पे आइटम था वो सभी डिलीट हो गया। तो बाय डिफॉल्ट जो बैकग्राउंड कलर है ये उसी कलर का पेज हमारा मिल चुका है। तो अगर इस पेज के कलर को अगर बदलना है तो क्या करेंगे, फिर से fill with colour any tools को लेंगे, कलर टू में चाहिए कलर वन में वो कलर सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे बाहर क्लिक करके फिल कर देंगे, हो जाएगा। कलर टू में अभी भी हम बाय डिफॉल्ट व्हाइट कर लेते हैं। फिर कलर वन में चलिए कोई एक कलर सेलेक्ट करके अभी आपको कुछ नया चीजें समझाते हैं। अभी देखिए अभी यहाँ पे ये जो चीज़ है ये क्या है, ये अलग अलग ब्रश दिख रहा है। बाय डिफॉल्ट सपोज कर लो कि कोई हमने यहाँ शेप से ड्रा किया हुआ है। चलिए इसके साइज को थोड़ा हम बढ़ा देते हैं आउटलाइन को। अब यहाँ पे ब्रश का यूज़ कैसे करते हैं, यहाँ पे देखिए, अभी देखिए यहाँ पे ब्रश हम कोई भी लेंगे, कोई भी इसमें से बहुत सारा ब्रश है, मैं एक का काम बता रहा हूँ, बाकी आप खुद ट्राई कर लेना। जैसे मान लो ये ब्रश हम लिए, यहाँ पे ऐसे हम खुद मैनुअली कलर फिल कर सकते हैं। चलिए इसमें कोई और कलर करता हूँ, फिर देखो ऐसे मैनुअली आप कोई भी कलर अपने अकॉर्डिंग मतलब फिल कर सकते हो, ऐसे इफेक्ट कुछ क्रिएट कर सकते हो। तो I hope ये समझ में आ चुका होगा आपको। अभी एक ब्रश मैंने यूज करके दिखाया, ऐसे आप कोई भी ब्रश को यूज कर लेना, ठीक है। सो अभी ये आपको समझ में आ रहा होगा। कंट्रोल के साथ एक करूंगा, अगेन मैं डिलीट करता हूँ। अभी देखो ये भी मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। अभी एक नया चीज़ मैं आपको बताता हूँ। जैसे सपोज कर लो यहाँ पे मैंने एक दो शेप्स में बना देता हूँ, और भी कुछ शेप्स यहाँ मैं बना दिया, ठीक है। दो शेप्स में बता दिया, कलर भी फिल कर देता हूँ किसी एक दो शेप्स में, और इसमें फिल कर दिया, इसमें भी, ठीक है। अभी एक सपोज कर लो ये जो क्रॉप ऑप्शन है ये हाईलाइट क्यों नहीं हो रहा है, तो मतलब ये कब काम करेगा मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले सपोज कर लो कोई भी एक्टिविटी करने के लिए मैं बताया वो चीज़ सेलेक्ट होना चाहिए। तो अभी यहाँ कुछ भी सेलेक्ट नहीं है, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, सबसे पहले ये सेलेक्ट में आएंगे, सेलेक्ट में यानी दो तरीके सेलेक्ट करने के तरीकों को सीखेंगे, then जाके क्रॉप को हम यानी सीखेंगे कैसे काम करता है। तो यहाँ सेलेक्ट में आए, यहाँ पे सेलेक्ट में आने के बाद से यहाँ देखिए फर्स्ट में है रेक्टेंगुलर, मतलब आयत के अकॉर्डिंग सिलेक्शन, इसको लेंगे। इसको सेलेक्ट करने के बाद इसमें पहला टूल को भी हम सेलेक्ट किए हुए हैं। ऐसे माउस का लेफ्ट बटन दबाए हुए इससे यानी जो भी यानी शेप्स हम बनाए उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर अब ये सेलेक्ट है तो कहीं भी इसे इजीली हम लेफ्ट बटन दबा के मूव भी कर सकते हैं। मूव हो रहा है कि नहीं, देखो आप, हो रहा है, ठीक है। तो ये मूव भी हो रहा है इजीली। अभी ये मूव हो रहा है यहाँ कहीं से इजीली कर रहा है। अब इसको बहुत सारे एक्टिविटी कर सकते हो। अभी ध्यान से देखो क्रॉप भी कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है। तो अभी चलो मैं क्रॉप ऑप्शन भी इसी के साथ में सिखा देता हूँ। जैसे क्रॉप करेंगे ना ये इमेज बच जाएगा, बाकी सभी हट जाएगा। अभी देखो क्रॉप पे मैं क्लिक किया, देखो ये बन गया, बाकी हट गया ना जितने भी पेज में रहेंगे, तो ऐसे पेज बन जाता है। सो I hope ये आपको समझ में आ चुका होगा क्रॉप क्या होता है, यानी क्रॉप कर सकते हो अभी, ठीक है। अब कोई जरूरी नहीं पूरा ही क्रॉप कर सकते हो, आप चाहो तो हाफ भी क्रॉप कर सकते हो। सेलेक्ट वाले इतना लिए क्रॉप करेंगे, देखो हाफ क्रॉप हो गया। तो आपको ये सोचना है कि मतलब कैसे ये क्रॉप काम करता है, ठीक है। तो आप समझ में आ गया ना आपको क्रॉप कैसे काम करता है, कि कितना भी पार्ट को हम क्रॉप कर सकते हैं। साथ में इसके साथ में मैं आपको सिखा रहा हूँ बिल्कुल इंटरेस्टिंग वे में कैसे सेलेक्ट टूल को भी मैंने सिखाया, साथ में क्रॉप भी आप समझ गए। अभी अगेन मैं बता रहा हूँ कि अब पहला सिलेक्शन तो आपको समझ में आ चुका है कि किसी भी यानी जो भी हमारा शेप्स है यानी पेज पे ड्राइंग एरिया पे उसे हम सेलेक्ट कर सकते हैं। सेकंड भी जो है ना फ्री फ्रॉम सिलेक्शन, इससे हम आयत के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करते हैं कोई भी यानी शेप्स को, जो भी आकृति को जो भी हम ड्रा किए हैं उसको। लेकिन ये फ्री फ्रॉम सिलेक्शन मतलब क्या होता है, हम लोग स्वतंत्र हैं, आप जैसे चाहें वैसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सपोज करें ऐसे माउस का लेफ्ट बटन दबा के इतना सेलेक्ट कर लिए, इसको कहीं ऐसे माउस का लेफ्ट बटन दबा के ड्रैग करके ले जा भी सकते हैं, कहीं इतना सेलेक्ट कर लिए लेफ्ट बटन दबा करके इसे भी कहीं ले जा सकते हो। इसमें का कहीं बीच में का पार्ट आपको पसंद है इसको सेलेक्ट कर लो भाई, इसको जहाँ मर्जी उसको मूव कर सकते हो लेफ्ट बटन दबा करके। तो I hope free from selection का भी काम आपको समझ में आ चुका होगा। सभी को डिलीट करना है सेलेक्ट करके, ऐसे भी चारों तरफ हम घुमाते हैं। चलो अभी देखो सबको मैंने सेलेक्ट कर लिया, डिलीट बटन प्रेस करूंगा, चाहे यहाँ पे सेलेक्ट में वो डिलीट ऑप्शन भी होता है, डिलीट ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, सभी डिलीट हो जाएंगे। तो सेलेक्ट करके कोई जरूरी नहीं है कि आप केवल क्रॉप करेंगे, सेलेक्ट करके आप चाहो तो चीज़ों को डिलीट भी कर सकते हो। यहाँ तक कि चलिए मैं अगेन वो सब कुछ यानी चलिए मैं कुछ अगर दूसरा शेप्स लाता हूँ, चाहे इसी शेप्स को मैं वापस से सही कर देता हूँ। कंट्रोल जेड करोगे अंतिम कार्य रद्द होता है, इसे यहाँ पे भी कर सकते हो। चीज़ों को मैंने ऑलरेडी स्टार्टिंग में बताया है ट्यूटोरियल्स के। तो अभी ये शेप्स आ चुका है। अभी मैं एक चीज़ आपको सिखाता हूँ। सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे इस चीज़ को। जब किसी दो तरीके से सेलेक्ट करने का, रेक्टेंगुलर या फ्री फॉर्म, किसी के थ्रू भी किसी भी यानी शेप्स को हम सेलेक्ट करना सीखते हैं, ठीक है। जैसे मान लो रेक्टेंगुलर वाले से मैंने इसको सेलेक्ट किया। अब मैं सीखता हूँ हम लोग की कट कॉपी पेस्ट क्या होता है, ठीक है। तो चलिए अभी हमने जैसे इसको बताया सेलेक्ट हो गया होगा। कट कॉपी पेस्ट तभी एक्टिव होता है जब ये सेलेक्ट रहता है। जैसे अभी ये सेलेक्ट नहीं है, देखो ये ऑप्शन हाईलाइट नहीं है। जैसे इसको हम लेफ्ट बटन दबा के माउस का सेलेक्ट करेंगे, इसको अपने एक बंद एरिया में कर लेंगे। अब इसको मूव भी कर सकते हैं, मैंने आपको बताया ना। और साथ में अब कट करेंगे तो यहाँ से क्या होगा, ये चीज़ हट जाएगा यहाँ से। जैसे चलो मैं कट करता हूँ, यहाँ से हट गया। पेस्ट करेंगे यहाँ पे, देखो यहाँ आ गया। अब इसको कहीं भी ले जा सकते हो पेस्ट करके, ठीक है। अभी देखो ये पेस्ट करके कहीं ले जा रहे हैं ना, तो इसका एक बैकग्राउंड आ रहा है। जैसे सपोज करो इस शेप के अंदर रखना है तो इसका एक बैकग्राउंड आ रहा है। तो इस बैकग्राउंड को हटाएंगे कैसे, ट्रांसपेरेंट कैसे करेंगे? जैसे टेक्स्ट में ट्रांसपेरेंट हो जा रहा था ना, सेम इसमें कैसे ट्रांसपेरेंट करेंगे? तो इसी सेलेक्ट के अंदर एक और ऑप्शन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं भाई ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन। तो इस पर जैसे क्लिक करेंगे आप लोग तो अभी देखिए ये हट चुका उसका, हट गया कि नहीं इसका बैकग्राउंड। पहले क्या आ रहा था, अगर ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन ऑप्शन को अगेन से हटा देता हूँ स्टिक को, देखिए व्हाइट बैकग्राउंड आ जा रहा है, आ रहा है ना। लेकिन जैसे ट्रांसपेरेंट कर देंगे हम लोग सिलेक्शन, तो ये क्या होगा, केवल शेप सेलेक्ट होगा, उसका कोई भी बैकग्राउंड कलर नहीं आएगा। जैसे शेप सेलेक्ट हो चुका है, यहाँ तक ये चारों कॉर्नर से यानी साइज को भी कम ज़्यादा किया जा सकता है, जैसे हमने कर दिया जो भी सिलेक्ट है आइटम, ठीक है। यहाँ तक लेफ्ट राइट से किसी साइड से भी साइज को कम ज़्यादा कर सकते हैं आप लोग। अभी देखिए ये तो आपको समझ में आ चुका होगा। मैं धीरे धीरे करके एक एक ऑप्शन आपको ट्रेंड कर रहा हूँ। I hope आपको वीडियोस पसंद आ रहा हो, तो पसंद आ रहा है तो लाइक कर सकते हो वे धड़क, ठीक है। अभी आपको देखिए सारे ऑप्शन मैंने बता दिया, सिलेक्ट ऑल भी बता दिया था, डिलीट भी मैं बता दिया कहाँ यूज होता है। वीडियोस को ध्यान से देखोगे सब आपको पता चल चुका होगा। एक ऑप्शन मैं अभी आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इन्वर्ट सिलेक्शन, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊंगा, उसको बताने से पहले चलिए मैं सबसे पहले एक बात बताता हूं। अभी तो आपने कट जान लिया, कट करेंगे तो क्या होता है, वो चीज जैसे यहाँ सेलेक्ट करके कट करेंगे तो यहाँ से हट जाता है, और पेस्ट करेंगे तो उसको कहीं भी हम ले जा सकते हैं पेस्ट करके, ठीक है। अब बैकग्राउंड कलर के साथ जा रहा है तो उसको ट्रांसपेरेंट कर देंगे तो बैकग्राउंड कलर नहीं आएगा। अब हम लोग जानते हैं कॉपी क्या होता है। जैसे सपोज ये सेलेक्ट है, कॉपी पे जैसे क्लिक करेंगे ये हो क्या होगा कि इसका एक डुप्लीकेट हो जाएगा। जितनी बार हम पेस्ट करेंगे ना, देखो एक और आ गया उसका, कहीं रख सकते हैं, एक और बार पेस्ट पे क्लिक किए कहीं और रख सकते हैं, एक और बार पेस्ट पे क्लिक किए कहीं और रख सकते हैं। यानी एक शब्द में मैं आपको बताऊं तो एक बार कट या कॉपी किए गए यानी शेप्स चाहे टेक्स्ट को आप अनलिमिटेड टाइम पेस्ट कर सकते हैं। तो I hope ये भी आपको समझ में आ चुका होगा कट कॉपी पेस्ट क्या होता है। मैं आपको टाइम के अकॉर्डिंग हर ऑप्शन के ट्रेंड कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी ये समझ में आ चुका होगा आपको कट कॉपी पेस्ट क्या होता है। अभी एक चीज था कि मैंने एक चीज आपको सिखाया था कि जैसे कि कोई चीज हम सेलेक्ट कर ले रहे हैं किसी भी सिलेक्शन के मदद से, चाहे फ्री फॉर्म चाहे रेक्टेंगुलर, सो इसे सेलेक्ट कर रहे हैं, तो अगर हम डिलीट बटन दबाएंगे तो क्या डिलीट होगा भाई, जो सेलेक्ट है वो डिलीट होगा, ठीक है। अभी इससे भी मान लो रेक्टेंगुलर से किसी और को सिलेक्ट करते हैं, इसको अगर डिलीट दबाएंगे तो क्या होगा, ये डिलीट होगा। चाहे कट करेंगे तो कौन सा कट होगा, वही कट होगा, ये नहीं हटेगा। चाहे कॉपी करेंगे तो यही ना कॉपी होगा। लेकिन भाई अभी आप समझिए, अगर आप इन्वर्ट सिलेक्शन ऑन कर देंगे, जैसे सपोज करो कि अभी मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूं और डिलीट कर रहा हूं, तो क्या होगा, ये डिलीट हो गया। मैंने इसको सेलेक्ट किया था और डिलीट बटन दबाया तो ये डिलीट हो गया। कीबोर्ड से मैंने डिलीट बटन दबाया हूं। आप चाहो तो यहां से भी सेलेक्ट करके ये डिलीट करना हो तो सेलेक्ट में भी आके ये डिलीट का यूज कर सकते हो। यही काम कीबोर्ड से भी कर सकते हो। डिलीट हो गया। इसका मतलब आपको क्या समझ में आया कि जो चीजें सेलेक्ट रहता है वही डिलीट होता है। लेकिन अभी आप ध्यान से समझो, ये ऑप्शन क्या है, इन्वर्ट सिलेक्शन। अगर हम कोई भी सिलेक्शन की मदद से, चाहे रेक्टेंगुलर या फ्री फ्रॉम सिलेक्शन, किसी की भी मदद से, किसी यानी कि जो भी हमारा शेप है उसको सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट करने के बाद से अगर हम इन्वर्ट सिलेक्शन को ऑन कर देते हैं, अब क्या होगा, ध्यान से देखना, जो चीजें सिलेक्ट है हमारा वह रह जाएगा और जैसे ही अगर हम डिलीट करेंगे तो जो चीजें नहीं सिलेक्ट है वो डिलीट होगा। इस बार समझ में आया, मैंने डिलीट पे क्लिक किया, क्या हुआ, जो मैंने सिलेक्ट किया था वो बच गया और जो नहीं सिलेक्ट किया था वो सभी क्लियर हो गया। इसका यूज कहां करते हैं, चलिए हम लोग समझते हैं। सपोज कर लो कि हमने यानी बहुत सारा यानी आइटम्स बनाया हुआ है, आप सोच रहे हो कि मुझे बस यही वाला चाहिए, एक ही इसमें से चाहिए, चलो एक और मैं बना देता हूँ। आप मतलब मान लो कि इसमें एक और मैं ड्रा किया हुआ हूँ, ठीक है, अब इसको मैं एक और ड्रा किया हुआ हूँ। आप सोच रहे हो ना कि मुझे एक ही यही चाहिए। अगर मान लो इन सबको डिलीट करना हो, जैसे मान लो अभी एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पे, जैसे अभी एग्जाम्पल के लिए मान लो अभी यहाँ पे जो ये यानी है हमारा यानी बना हुआ है, यही बस आपको चाहिए, यही बस आपके पास रखना है और बाकी ये जितने भी ये हैं अलग अलग हमने बनाए हैं ये सभी, इन सबको डिलीट करना है। तो आप क्या करोगे, आप सोचोगे कि मैं एक एक करके मतलब कि जाऊँ सेलेक्ट वाले टूल को लूँ, यहाँ से आप सोचोगे कि जाएँ एक सेलेक्ट टूल को लेता हूँ यहाँ से, क्योंकि आल तो कर सकते नहीं हो, सेलेक्ट आल करोगे पूरा डिलीट हो जाएगा। तो अगर एक एक सेलेक्ट करके डिलीट करोगे, सोचो कितना टाइम लगेगा, मतलब सबको डिलीट करते ही रह जाओगे। तो अगर आपको करना क्या है, जिसको भी बचाना है, मतलब जैसे सपोज कर यही बस हमको चाहिए तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे और क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट वाले टूल में आके इन्वर्ट सिलेक्शन को ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद ये जो सेलेक्ट है ये रह जाएगा और जैसे ही अगर हम डिलीट करेंगे तो जो नहीं सेलेक्ट है वो डिलीट होगा। तो जो भी काम करोगे ना इसका उल्टा होगा। अगर कट भी करोगे ना, कंट्रोल जेड किए, अगर मतलब सपोज कर लो इसको मैंने अब इस बार मैं फ्री फ्रॉम के थ्रू सेलेक्ट करके दिखाता हूँ, ठीक है, सभी टूल्स को मैं यूज करूंगा ना, मतलब बोला ना मैं आपको प्रॉब्लम क्रिएट करूंगा। देखो इससे भी सिलेक्ट हो गया। अभी मैं इन्वर्ट सिलेक्शन को यहाँ से ऑन करता हूँ, ठीक है, इन्वर्ट सिलेक्शन ऑन किया। अगर मैं कट भी करूंगा ना तो कौन सा कट होगा, पहले कौन सा कट होता था जब इन्वर्ट सिलेक्शन नहीं ऑन होता था तो जो सिलेक्ट होता था वही कट होता था, लेकिन अभी कौन सा कट होगा, क्योंकि अभी इन्वर्ट सिलेक्शन ऑन है उल्टा काम करेगा, जो नहीं सिलेक्ट है वो कट होगा। देख रहे हो, जो मैंने सिलेक्ट किया था वो बच गया, जो नहीं सिलेक्ट किया था वो कट हो गया। अब पेस्ट करेंगे तो यहाँ आ जाएगा सभी, एक और बार पेस्ट करेंगे मतलब और भी, मतलब समझ रहे हो, एक तरह से आपको समझ में आ चुका होगा। देखो मैंने कई बार पेस्ट कर दिया यहाँ पे, दो दो बार, जितनी बार पेस्ट करोगे उतनी बार आता जाएगा। यानी सीधा इन्वर्ट सिलेक्शन का काम होता है कि आप जो चीज को सेलेक्ट किए हो वो आपका रह जाएगा और जो भी एक्टिविटी करोगे जो नहीं सेलेक्ट है उन सब पे एक्टिविटी वो अप्लाई होगा।
तो अभी मैंने I hope जितना भी यहाँ दिख रहा होगा यानी कि होम मेनू पे सबको बता दिया, दो ऑप्शन नहीं बताया आपको। तो चलिए उन ऑप्शन को भी मैं आपको यूज करके बताता हूँ यानी है क्या यहाँ पे। अभी देखिए यहाँ पे जो दिख रहा होगा मैं एक अलग टाइप का डिफरेंट टाइप ऑफ शेप्स में चाहे इसी शेप्स को अप्लाई करके दिखाता हूँ। सबसे पहले हम सेलेक्ट कर लेंगे किसी को भी, ठीक है। सेलेक्ट किए, यहाँ पे देखिए एक क्राफ्ट ऑलरेडी मैंने पढ़ा चुका हूँ आपको। रिसाइज क्या होता है, रिसाइज पे क्लिक करेंगे। रिसाइज पे क्लिक करने के बाद से आप जो भी सेलेक्ट किए हो ना, किसी भी टूल्स के मदद से किए हो, फ्री फ्रॉम चेकर से भी, उसको आप ना दो तरीके से परसेंटेज और एक पिक्सल, दो तरीके से रिसाइज कर सकते हो। अब देखो रिसाइज करने के भी दो तरीके हैं। यहाँ पे देखो ये एंगल के अकॉर्डिंग मतलब डिग्री यानी कोण के अकॉर्डिंग कर सकते हो। यहाँ पे देखो आप बाय डिफॉल्ट यहाँ पे हॉरिजॉन्टल वर्टिकल भी कर सकते हो रेशियो के अकॉर्डिंग। तो इस पर टिक रहेगा तो जो भी यहाँ पे फिल करोगे, अगर 30 फिल करोगे तो नीचे वाले में भी 30 हो जाएगा, क्योंकि दोनों का रेशियो जो होगा ना अनुपात वो बराबर होगा। लेकिन इसको अनटिक कर देना। यहाँ पे जिस हॉरिजॉन्टल का मतलब ऐसे ये रो दिख रहा है ना, ध्यान से देखो, हॉरिजॉन्टल का मतलब मैं आपको समझाता हूँ ऐसे ऐसे जो भी पार्ट होता है ना इसको कैसे करना, मतलब ये जो हमारा शेप्स है ये इस तरीके से कितना मतलब कम होगा। तो अभी चलिए मैं क्या करता हूँ वहाँ पे, यहाँ पे मैं डायरेक्टली कर देता हूँ कितना, अभी यहाँ से इस टूल को मैं हटाता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ 50। अभी होगा कि आधा हो जाएगा इस साइड से, और इस एरिया को वर्टिकल को मैं रहने देता हूँ 100 ही, ठीक है, इसको 100 ही रहने देता हूँ। जैसे ओके करूँगा ना, देखना इधर से 50 कम हो गया ना डिस्टेंस, यहाँ से भी वो काम कर सकते हो, ठीक है। अभी वो चीज़ है, लेकिन अभी तो ये तो था किसके रिसाइज में आया क्या था, ये इसके थ्रू था परसेंटेज के अकॉर्डिंग। तो परसेंटेज से आप किसी को भी कम ज़्यादा कर सकते हो, बस ये टिक को रेशियो को हटा देना, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग करके आप ट्राई करना खुद ही बहुत सारे, ठीक है। अभी देखते हैं डिग्री के अकॉर्डिंग क्या होता है। ये एंगल मतलब जो कोण बनता है ना, आपने पढ़ा होगा, देखो ये हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, इसमें भी दो तरीके से कर सकते हो। इसमें एक करके मैंने दिखाया, दूसरा आप खुद ट्राई कर लेना, वर्टिकली में कम कर देगा, ठीक है। अभी ये डिग्री के अकॉर्डिंग करते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे 30 डिग्री चाहे 60 डिग्री यहाँ पे मैंने लिख दिया। अभी ये हॉरिजॉन्टल में इसको भी आप ट्राई कर लेना, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ उतना ही 0 डिग्री ही रहने देता हूँ, ठीक है। अभी क्या होगा देखना, 60 डिग्री के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा, देखो हो गया ना 60 डिग्री के अकॉर्डिंग इसको मैंने रिसाइज कर दिया। तो ये ना ऑप्शन रिसाइज ऑप्शन का काम आपको समझ में आ चुका होगा। ऐसे ही पिक्सल के थ्रू भी सेम अप्लाई कर सकते हो मेथड्स, इसमें आप अलग अलग पिक्सल्स दे करके नंबर्स और यहाँ पे भी डिग्री में मतलब यहाँ करके आप ट्राई करोगे तो आप उससे भी रिसाइज कर सकते हो। आपको ट्राई करना क्या है, जिस भी यानी शेप्स का रिसाइज करना उसको सेलेक्ट करना, यहाँ पे आपके खुद अलग अलग आप ट्राई करना, आपको खुद में खुद सारा चीज़ें समझ में आ जाएगा। और ऑलरेडी मैंने एक दो बार रिसाइज करके दिखाई दिया, तो I hope resize option भी मैंने बता दिया। अभी इतना बताने के बाद अभी मैं चलता हूँ कंट्रोल ए किया कीबोर्ड से और डिलीट बटन प्रेस किया। ये शॉर्टकट है, आप कुछ शॉर्टकट भी याद किया करो, काम आपका फास्ट होता है। अभी ये डिलीट हो चुका है, अभी ठीक है डिलीट हो चुका ना। अभी आपको करना क्या है, अभी ये सारे ऑप्शन आपको एक ऑप्शन मैंने नहीं बताया आपको, सपोज that करते हैं। अभी ये रहा हमारा यानी ये, ठीक है, ये शेप मैंने लिया, ठीक है। अभी इस शेप्स को लेने के बाद सपोज कीजिए इसमें मैंने एक कलर भी फिल कर दिया, यही, ठीक है, फिल कर दिया। अभी कोई जरूरी है, जब मान लो कि आपके दिमाग में कुछ आइडिया आ रहा है, तो सबसे पहले कोई भी काम करने के लिए मैंने बताया सेलेक्ट होना चाहिए, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट कैसे किया था ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। अभी इसको मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से रोटेट कर सकते हो, ठीक है, यहाँ से इसको रोटेट कर सकते हो। देखो रोटेट से आप कितने तरीकों से रोटेट कर सकते हो, रोटेट 180 डिग्री, अलग अलग, यहाँ फ्लिप वर्टिकल, ठीक है। अब मान लो इसके जैसा हमको बहुत सारा चाहिए, तो आप बार बार तो बनाओगे नहीं यहाँ से बार बार लेकर, क्योंकि साइज डिफरेंट हो जाएगा। तो इसको एक बार सेलेक्ट करेंगे, कॉपी कर लेंगे। क्यों कॉपी करेंगे? क्योंकि इसी के जैसा हमको और भी चाहिए, तो कॉपी करेंगे। एक बार कॉपी किए चीज़ को अनलिमिटेड टाइम पेस्ट कर सकते हैं, पेस्ट पे क्लिक करेंगे एक और आ जाएगा। अब इसको तो भाई ऐसे ऐसे दो तो चाहिए नहीं हमको, हमको इसको रोटेट करना हो तो रोटेट पे आएंगे। अभी देखो यहाँ से ऐसे कर लेंगे, देखो रोटेट हो गया, कहीं लगा लिए। यहाँ से अभी और भी बहुत सारे यानी फीचर्स हैं, देखो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, इसमें सब रोटेट करते रहो, आपको जैसे भी यानी रोटेट करना हो यहाँ पे, ठीक है। अभी देखो रोटेट करके मैंने यहाँ लगा दिया। ऐसे ही करके फिर से एक बार और पेस्ट करूंगा, क्योंकि एक बार कॉपी किए हैं ना, पेस्ट करते रहो अनलिमिटेड टाइम, ठीक है। अभी यहाँ लगाते रहो, तो ऐसे करके कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें भी आप बना सकते हो। I hope अभी आपको समझ में आ चुका होगा मतलब कि कैसे ये क्या चीज़ें मतलब हो रहा है। जैसे देखो कि मैंने एक यूनिक यहाँ पे बना दिया कुछ भी, तो ऐसे ही आप भी दिमाग लगाओगे, कॉपी किए चीज़ों को रोटेट कर सकते हो, मतलब सीधे से घुमा सकते हो। तो अभी कुछ तो दिखा आपको, मतलब नहीं मैंने यहाँ से कॉपी पेस्ट रोटेट करके दिखाया नहीं उन चीज़ों को, ठीक है। तो ये रोटेट करना भी आपने सीख लिया। अभी मैंने कुछ ऑप्शंस आपको नहीं बताया था अच्छे से, मैं बोला ना मैं टाइम के अकॉर्डिंग आपको टिप्स करता हूँ, वो ऑप्शंस कोई जरूरी नहीं है कि मैं आपको सीरियल वाइज ही बताऊँ तो ही आपको लगे कि ये अच्छे से मैं बताया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने शेप्स में जैसे आप आओगे ना, यहाँ पे एक लाइन टूल है इसकी, और ये कर्व के बारे में मैं नहीं बताया था, मैंने सोचा था इसका मैं स्पेशल आपको क्लास लूंगा, ठीक है। इसको बताने से पहले चलिए मैं व्यू में हम कुछ ऑप्शन आपको समझा देता हूँ। यहाँ से होगा क्या, जैसे अभी एक हमें इमेज बनाना पड़ेगा तभी ये समझ में आएगा ये ऑप्शंस, ठीक है। ये इमेज मैंने बना दिया, फिल विद कलर लिया, फिल कर देता हूँ, ठीक है। अभी व्यू मेनू में आता हूँ, ये अलग अलग मेनू है हमारा। यहाँ से अगर हम रूलर को एक्टिव करेंगे, देखिए ये हमारा रूलर जो होता है ना, जिस कितने साइज पे हम काम कर रहे हैं, ये एक दिखने लगता है। ग्रिड लाइन हमारे पेज पे पूरी लाइन आ जाती है, ये भी समझ में आ चुका होगा आपको। स्टेटस बार नीचे जो मैंने बताया था ना पढ़ाते वक्त स्टार्टिंग में, देखिए जिसमें नंबर शो होता है कितने साइज पे हम काम कर रहे हैं, यहाँ से शो और हाइड कर सकते हैं। फुल स्क्रीन का मतलब आप करके देख सकते हो क्या आपने बनाया है, वो कैसा दिखता है, ठीक है। फिर इसी पे एक बार लेफ्ट क्लिक करोगे हट जाएगा वो, ठीक है। ये सभी ऑप्शन भी आपको समझ में आ गए, रूलर जो भी था। और जैसे सपोज कर लो पेज को आपने जूम इन जूम आउट ज़्यादा कर दिया है, कहीं ऐसे बहुत ज़्यादा जूम इन जूम आउट कर दिया हो, तो 100% पे क्लिक करोगे वो चला जाएगा। बाकी zoom in zoom out feature आप खुद पता ही है, वही सेम ऑप्शन यहाँ पे भी नीचे मिल जाता है। यहाँ से भी प्लस पे क्लिक करके माइनस पे क्लिक करके कर सकते हो। और जैसे ही 100 पेज पे क्लिक करोगे 100% पे, ऑटोमेटिकली 100% पेज जो होता है ना हमारा वर्किंग एरिया मतलब ड्राइंग एरिया, उस पर चला जाता है। तो ये सभी ऑप्शन आपने जान लिया, ठीक है। अभी ये थंबनेल वर्क नहीं करता इस वाले जो भी ms paint में है, इसको आप बिल्कुल इग्नोर करना, ठीक है। तो व्यू मेनू मैंने आपको पढ़ा दिया। होम मेनू में दो ऑप्शन जो मैंने बाकी रखा था आपको समझाने के लिए, चलिए उसको भी मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए मैं होम मेनू में आऊँगा, ये लाइन वाले टूल को लूंगा, जो भी कलर यहाँ पे सिलेक्ट रहेगा कलर वन में, उसको अगर आप शिफ्ट के साथ ड्रा करोगे ना तो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मतलब सीधा लाइन ड्रा होता है। जैसे देखो लाइन भी आप ड्रा करके कुछ बना सकते हो, जैसे मान लो हमको यहाँ से फिर से ऐसे बनाना है, ऐसे कुछ भी बना सकते हो लाइन से, मतलब लाइन से भी आप ड्रा करके कोई भी चीज़ें बना सकते हो। देखो मैं बना रहा हूँ खुद में खुद बन रहा है ना चीज़ें यहाँ पे, कैसे भी आप बना सकते हो लाइन से भी, जो जो आपको बनाना है, मतलब लाइन टूल से भी। लेकिन एक बात विशेष करके ध्यान रहे, जैसे कंट्रोल के साथ ए करेंगे ऑल सेलेक्ट होगा, डिलीट में कर देता हूँ। ये कर्व वाला क्या होता है, कर्व वाला जो है ना लाइन, ये तो लाइन से सीधा लाइन बनता है। कर्व वाले से आप टेढ़ा मेढ़ा लाइन बना सकते हो। जैसे कर्व वाले को मैंने लिया, इसे ऐसे यहाँ पे एक लाइन सीधा लाइन ड्रा किया, जहां जहां से मन करे आप उस पॉइंट को ऐसे टेढ़ा कर सकते हो। जैसे यहाँ से कर दिया मैंने, यहाँ से एक और जगह से मैं चलिए टेढ़ा कर देता हूँ। अभी देखो दो बार बस इसको कर पाओगे पॉइंट को टेढ़ा। तो कहीं टेढ़ा लाइन बनाना हो तो यहाँ से बना सकते हो। जैसे मान लो फ्लैग का कहीं आपको वो बनाना है रस्सी, तो इससे बना सकते हो चाहो तो आप। और भी कुछ ऐसे ड्राइंग बनाना हो सिंपल, तो उसमें ये काम आएगा आपको। ये भी आपको समझ में आ गया, ठीक है, ये कैसे करते हैं। चलिए कुछ चीज़ें इंटरेस्टिंग मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए इसको मैंने ये किया, अभी एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, जैसे जो कर्व वाला है ना, अगर आप इसको कहीं भी बनाते हो ऐसे तो कहीं इधर क्लिक करोगे ना, देखो इधर क्लिक करोगे उसके अकॉर्डिंग टेढ़ा हो जाएगा, इधर क्लिक करोगे उसके अकॉर्डिंग टेढ़ा हो जाएगा। लेकिन ये तो हमको पता तो रहेगा नहीं ना कि हमने इधर कब क्लिक किया था, फिर इधर कब कितने दूरी पे क्लिक किया था। अगर आपको कुछ इंटरेस्टिंग बनाना हो तो कंट्रोल के साथ ए करेंगे जेड। तो चलिए मैं एक ऐसे लेता हूँ, यानी शिफ्ट को, अगर इसको भी एकदम बिल्कुल सर्कल में बनाना हो अच्छे से तो क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ ड्रा करेंगे। मैंने बना दिया ना, ठीक है। अब इसमें मैं ऐसे कर देता हूँ, ये दो लाइनें यहाँ पे बना देता हूँ जिससे कि हमें एक डिस्टेंस मेंटेन हो जाए रेशियो का, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने बना दिया, ठीक है। अब इधर से भी एक बना देता हूँ, आप शिफ्ट का यूज करके अच्छे से बना सकते हो, बिल्कुल बना दिया ना। अब मैं इसमें कर्व का देखना अच्छे से यूज आपको सिखाता हूँ। इस वाले कर्व वाले टूल को लिया मैं, इसी के ऊपर मैं एक बार ड्रा कर रहा हूँ, ध्यान से देखना। शिफ्ट को दबाए मैं यहाँ पर ड्रा कर रहा हूँ, यहीं तक लाऊंगा ड्रा करके, चाहे बिना शिफ्ट का भी यहाँ पर ड्रा कर दिया इसके ऊपर। अभी मैं बराबर डिस्टेंस पे, यहाँ भी हमको एक मिल चुका है कि नहीं, बराबर एरिया यहाँ मिल चुका है ऑलरेडी। अभी मैं एक यहाँ डिस्टेंस और जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस है और यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस बराबर है कि नहीं, है ना। तो अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, अभी बराबर जगह पे क्लिक किया हुआ, और यहाँ पे भी एकदम सेम डिस्टेंस है बराबर, तो इस पे क्लिक करूंगा तो अभी बराबर मतलब सेम अनुपात में वो टेढ़ा हो रहा है, लाइन हो रहा है कि नहीं, बिल्कुल मिडल से। अभी कुछ यूनिक चीजें बन रहा है, अभी ध्यान से देखो, हो गया ना। अभी देखो ये हो चुका है। फिर ऐसे ही इसी ऑप्शन पे मतलब एक बार और मतलब ऐसे रिपीट करेंगे, ये जो है कर्व लाइन को लेकर के इसी पे फिर से अगेन ऐसे रिपीट करेंगे। अगेन रिपीट करने के बाद से इस बार इधर पहले क्लिक करेंगे और अगेन यहाँ क्लिक कर देंगे, ठीक है। देखो ऐसा कुछ यूनिक बन गया। तो जैसे मैंने इस लाइन पे बनाया है सेम आप चाहो तो इस लाइन पे भी यानी कर्व लाइन को लेकर ऐसे इस पे एक बार रिपीट करोगे और समान डिस्टेंस पे ये भी है और ये भी नीचे वाला भी है, तो एक बार ऊपर वाले पे क्लिक करोगे फिर नीचे वाले पे क्लिक कर दोगे, देखो ऐसे बन गया। फिर अगेन इसी पे रिपीट करोगे, अगेन इस पे रिपीट करोगे, अब एक बार नीचे वाले पे क्लिक करो तो इधर टेढ़ा होगा समान अनुपात में, एक बार ऊपर क्लिक करोगे वहां टेढ़ा होगा। देखो समान अनुपात में हमने जब इन कर्व लाइन को टेढ़ा किया तो कुछ यूनिक डिजाइन बन गया। तो ये मैंने इसलिए बताया आपकी क्रिएटिविटी को मैं बूस्ट कर सकूं, क्योंकि मेरा काम है बस टूल्स को बताना, और टूल्स के बताने के साथ साथ आप अपना क्रिएटिविटी माइंड लगाओ। इन जो भी औजार मैंने आपको बताया ना, इससे आप क्या क्या बना सकते हो। तो I hope इस ट्यूटोरियल्स में जो भी मैंने चीजें बताया आपको समझ में आ चुका होगा कि मतलब ms paint को कैसे यूज करते हैं। पूरा कंप्लीट ऑप्शन मैंने बताने का ट्राई किया था। और कुछ चीजें अगर आप बोलोगे कि आप कमेंट करोगे ज्यादा से ज्यादा कि सर आप मतलब कुछ चीजें ड्रा करके दिखाइए, अपनी क्रिएटिविटी यूज कीजिए और कुछ चीजें बनाइए ms paint से, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं ms paint से बहुत सारी चीजें ड्रा करके दिखाऊंगा अपना क्रिएटिविटी माइंड लगा के, जैसे मैंने अभी ऑलरेडी आपको एक बना करके दिखा दिया। बाकी आपको कलर कैसे फिल करना है सारा तो मैंने औजार का काम बता दिया है ना, मतलब तो आप यूज करना सीखो ना इन सभी औजार का। तो बाकी कुछ ऑप्शन है जो मुझे अभी बताना है, जैसे लाइक एज मैंने ये डिजाइन अगर बनाया हुआ है, अगर इसको हमें सेव करना हो तो क्या करेंगे, तो यहाँ देखो एक मेनू हमने छोड़ा हुआ था लास्ट में बताने के लिए, इस वाले मेनू पे यानी क्लिक करेंगे फाइल मेनू पे, यहाँ से न्यू पे क्लिक करेंगे तो हम नया पेज ले सकते हैं, यानी ये नया पेज आ जाएगा।
सेव पर क्लिक करके हम यानी इस पेज को यानी इस चीज़ को जो भी हमने बनाया है इसको यानी सेव कर सकते हैं, मतलब सुरक्षित कर सकते हैं। और यहाँ सेव एज मतलब पहले से सेव किए गए, जैसे मान लो ये पहले से सेव था, यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बनाते हैं उसमें से नया ऐड करके तो इसको दूसरे नाम से सेव कर सकते हैं। एक तो इतना सेव था ही पहले से, मान लो अगर आपने सेव किया था उसमें कुछ नया ऐड करके चाहे कुछ एडिट करके दूसरे नाम से भी सेव करना चाहते हो तो आप सेव एज ऑप्शन का यूज कर सकते हो। बाकी प्रिंट से आप छाप करके निकाल सकते हो अपने ड्राइंग एरिया को। ईमेल से यहाँ पे दिख रहा होगा सेंड इन ईमेल, इससे आप चाहो तो अपने जो भी बनाया है उसको डायरेक्ट मेल कर सकते हो अपने किसी दोस्त रिलेटिव के पास। सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड पे क्लिक करोगे तो जो भी आपने बनाया है आपके यानी डेस्कटॉप पे यानी जो स्क्रीन होता है यानी आपका उस पर यानी वॉलपेपर के रूप में लग जाएगा। बाकी प्रॉपर्टीज से आप देख सकते हो कि कितना इसका साइज है, जैसे साइज कितना लिया है 15.5 KB, ठीक है। यहाँ से साइज आप देख सकते हो, ठीक है। अभी फिर से अगेन फाइल मेन्यू पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे अबाउट paint से आप paint के बारे में जान सकते हो, paint का कौन सा वर्जन क्या है, कब क्या, यहाँ से देख सकते हो। I hope ये भी आपको समझ में आ गया होगा। बाकी फाइल पे क्लिक करूंगे, एग्जिट से जैसे ही मैं एग्जिट करूंगा मैं paint से बाहर हो जाऊंगा। अभी लास्ट में मैं खुद एग्जिट करूंगा यहीं से, और आप चाहो तो यहाँ से क्लोज बटन के थ्रू भी paint को बंद कर सकते हो, लेकिन यहाँ से मैं क्लोज करने जाऊंगा तो इस टाइप का पॉपअप आता है। ये पूछ रहा है do you want to save your change, means कि हमने कोई जो चीज़ें बनाया है वो सेव नहीं किया, इसीलिए यहाँ से अगर आप बंद करने जाएंगे तो ये अलर्ट देगा कि आपने जो चीज़ें बनाया है उसको सेव कर लो अगर करना चाहते हो। वो पूछ रहा है कि आप सेव करना चाहते हो, अगर आपको सेव करना हो तो सेव ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। अगर आप सोच रहे हो नहीं हमने जो बनाया वो किसी काम का नहीं है तो don't save पे क्लिक कर देंगे, नहीं सेव होगा, बंद हो जाएगा प्रोग्राम। क्या होगा, don't save करेंगे तो सेव नहीं होगा ये चीज़ और प्रोग्राम बंद हो जाएगा। लेकिन ये अगर आप चाह रहे हो नहीं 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 ये गलती से क्लिक हो चुका है इस ऑप्शन पे, तो आपको कैंसिल कर देना है। सो I hope इस वीडियो में, मतलब इस क्लास में एक तरह से सिंपल मैं बोलूँ, जो भी चीज़ें मैंने आपको टिप्स किया वो आपको समझ में आ चुका होगा कि कैसे कैसे मतलब ms paint को यूज करते हैं। और मैंने ट्राई किया है कि पूरी यूट्यूब पर जितने भी ट्यूटोरियल्स हैं मैं बेस्ट आपको प्रोवाइड करूँ क्वालिटी, जिससे कि आप एक बार अगर हमारी वीडियोस देख लो तो आपको कोई दूसरी देखने की जरूरत ही ना पड़े। तो मैंने सारे जो भी ऑप्शंस इसमें था मैंने यूज करके दिखाया। अगेन मैं बोला बार बार अगर आप कमेंट करोगे ज़्यादा से ज़्यादा कि सर आप ms paint से कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें बनाइए, मतलब आप फोन पे का लोगो बनाइए, कभी यूट्यूब का बनाइए, जो जो चीज़ें आप लोग कमेंट करोगे मैं लाइव उसका वीडियो आगे इन फ्यूचर हम लोग लाएंगे। तो आज के इस क्लास में बस इतना ही था। अगर आपको कुछ भी डाउट है ms paint से रिलेटेड आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको एनी कमेंट में रिप्लाई कर देने वाला हूँ। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट क्लास में। तो अभी तक अगर आप जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियोस को देख रहे हैं, वीडियोस को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो यार, और हमारे टीचिंग स्टाइल आपको कैसा लगा एक बार कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे हमें यानी मोटिवेशन मिलेगा नेक्स्ट क्लास को अपलोड करने में, क्योंकि आप लोग को पता है कि एक क्लास को रिकॉर्ड करने में कितना टाइम लगता है। और मैं आपको एक शब्द में बता दूं, मैंने ये जो क्लास रिकॉर्ड किया है ना वन शॉट में रिकॉर्ड किया है, तो आप मेरे टीचिंग एक्सपीरियंस को भी समझ सकते हो यहाँ से। तो आज की इस क्लास में इतना ही था, मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट क्लास में। सो तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।